हाय फ्रेंड, मैं हूं शालिनी और आप देख रहे हैं Pari Shri kitchen channel.
Hi guys, हम गुने की रेसिपी बनाने जा रहे हैं। गुने की रेसिपी बनाने के लिए हम एक बाउल में पानी रखेंगे। पानी को कम से कम डेढ़ गिलास है, डेढ़ गिलास में इसमें हम गुड़ डालेंगे और गुड़ की चाशनी बनाएंगे। गुड़ की चाशनी ज़्यादा तार, ज़्यादा ना एक तार की ना दो तार की बनाना है, सिर्फ इतना बनाना है कि गुड़ हमारा अच्छे से मैश हो जाए। बस इसी हिसाब से हम पानी को खौलते पानी में थोड़ा डालेंगे। अब हम एक बाउल में आटा लेंगे। आटा मैंने लिया है दो गिलास। दो गिलास आटे को आप अच्छे से थोड़ा सा उसको छान के अच्छे से दो गिलास ले लीजिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक कटोरी मोयन। रिफाइंड तेल लिया है मैंने, आप घी भी ले सकते हैं। मैंने मैं रिफाइंड तेल यूज़ करती हूँ। तो आप थोड़ा थोड़ा सा इसको मैश करते जाएंगे, पूरा एकदम से नहीं डालेंगे। इस हिसाब से लेना है कि मोयन ज़्यादा भी ना हो, क्योंकि नहीं तो ज़्यादा मोयन हो जाने से तेल में तलने से पूरा हमारा जो रेसिपी है वो हमारी पूरी ख़राब हो जाती है, पूरा बिखर बिखर जाता है वो तेल में। ये देखिए, हम जब तक करेंगे जब तक हमारे लड्डू जैसा बनने ना लगे। ये देखिए हमारे लड्डू बनना है, इसका मतलब ये हमारा मोयन काफ़ी है। अब इसमें हम सफ़ेद तिल डालेंगे। सफ़ेद तिल डाल के अच्छे से मैश कर लेंगे। उसके बाद हम नमक डालेंगे। नमक थोड़ा सा डालेंगे, सिर्फ हल्का सा टेस्ट आता है, क्योंकि मीठी चीज़ में अगर थोड़ा सा नमक डाल दो तो थोड़ा अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे, नहीं तो फिर नमक ज़्यादा डालने से टेस्ट बिगड़ जाता है। अब हम चाशनी लेंगे, चाशनी को थोड़ा थोड़ा डालेंगे और आटे को अच्छे से गूँथेंगे, जैसे पूड़ी का आटा रहता है ना उस हिसाब से। वैसे ही हम अच्छे से कड़ा आटा मोड़ेंगे, ज़्यादा कड़ा या ना ज़्यादा सॉफ्ट। वैसे तो कड़ा ही मारते हैं। फिर कड़ा मारने के बाद अब ये देखिए हमारा आटा मर चुका है। इसको थोड़ा सा सॉफ्ट करेंगे, जब तक अच्छे से मलते रहेंगे जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। बिल्कुल ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, जैसे रोटी का आटा है उस हिसाब से नहीं करना है, जैसे पूड़ी का आटा होता है उस हिसाब से हमें करना है। तो बस थोड़ा थोड़ा सा मारते मलते जाइए, मलने से अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए हमारा सॉफ्ट हो चुका है। उसके बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे, करीब दस मिनट के लिए ढक के रखेंगे हम। ये देखिएगा, ये ढक देंगे। अब हमारा द हो चुके हैं। द, मैंने पंद्रह मिनट ढक के रखा था। उसके बाद हम इसको अच्छे से मलेंगे। उसके बाद इसकी पीसेस लेंगे, हम दो पीसेस लेंगे इतने आटे में। ये देखिए, अब इसको हम अच्छे से गोल गोल करके अच्छे से इसको मलेंगे। उसके बाद हम इसको रोटी जैसे बेलेंगे। ये देखिए गाइस, अब हम रोटी जैसे इसको बेलेंगे, धीरे धीरे बेलेंगे, ज़्यादा ना पतला नहीं करेंगे ना ज़्यादा मोटा करेंगे, क्योंकि ज़्यादा मोटा करने से अच्छा टेस्ट नहीं आता हो, ज़्यादा पतला भी नहीं, नहीं तो वो कड़े कड़े हो जाते हैं। ये देखिए, अब इसको आजू बाजू से इसके जो किनारे हैं वो इसको काट देंगे, क्योंकि ये राउंड शेप में हमें स्क्वायर शेप में चाहिए है। अभी इसका शेप पूरा अच्छा नहीं है, इसलिए हम इसको ऊपर नीचे से आजू बाजू से काट देंगे और जो बचा हुआ हिस्सा है वो हम दूसरे पीसेस में काम आएगा। ये देखिए, इस हिसाब से हम हटा देंगे। अब हम इसके तीन पीसेस करेंगे, एक काटेंगे, एक और काटेंगे, इस हिसाब से हमारे तीन हिस्से हो गए इसके।
हम इसको बीच से काटेंगे। इसके बाद हम एक पीस लेंगे और उसको अपनी उंगलियों की सहायता से अच्छे से इसको इस तरह से राउंड शेप में दे देंगे। हम इसको ज़्यादा बीच से नहीं दबाएंगे, नहीं तो ये पूरा चिपक जाएगा, इसलिए हमको अपनी उंगलियों की सहायता से इसको धीरे धीरे दबाना है। ये देखिए गाइस, देखिए कितना अच्छा शेप आया है। उस हिसाब से हम इसके दूसरा पीस भी इसी तरह से लेंगे। इसको भी राउंड शेप में अपनी उंगलियों की सहायता से थोड़ा सा अच्छे से बीच से दबा देंगे। आप चाहें तो दबाने के लिए या तो पानी से, पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। जो हमारी बची हुई चाशनी रहती है ना, हम उसको भी लगा के इसको अच्छे से चिपका सकते हैं। इस तरह से चिपकाना है कि ये तेल में जाके खोले ना। गाइस, यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन ज़रूर दबाइए। ये देखिए गाइस, हमने इतने बेल लिए हैं। इस तरह से हमारा रेसिपी तैयार है। ये देखिए, ये मैं पानी लगा के भी आपको बताती हूँ। जो हमारी चाशनी बची हुई है उसको भी हमने लगा के इसको भी आप दबा सकते हैं। यदि आपकी ये खुल जाता है तो इस हिसाब से हम इसको इस तरह से दबाएंगे। ये देखिए गाइस, हमारी रेसिपी तैयार है। ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। ये राजस्थान में बहुत प्रसिद्ध है ये रेसिपी। हर तीज त्यौहार में ये रेसिपी ज़रूर बनाई जाती है वहाँ पर। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में तेल डालेंगे, रिफाइंड तेल डालेंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए, ज़्यादा नहीं खौलाना है तेल को, सिर्फ गर्म करना है। गर्म करने पर हम इसको ये एक एक करके डाल देंगे। ये देखिए गाइस, धीरे धीरे हम इसको डालते जाएंगे। ये देखिए, इस तरह से हम धीरे धीरे इसको डाल देंगे। हमें धीरे धीरे डालना है, ज़्यादा एकदम से नहीं डालना है। ये देखिए, और उसको फिर धीरे धीरे चलाना है। जब हल्के से ये थोड़े से गर्म हो जाए उसके बाद हम इनको पलटना है। तुरंत पलटेंगे तो ये खुल जाएंगे या तो फट जाते हैं, इसलिए हमें धीरे हल्का सा तेल जब गर्म हो जाता है ना, जब ये गर्म हो जाता है उसके बाद हम इनको तलना है। ये देखिए, धीरे धीरे से हिला के पूरे चारों तरफ अच्छे से इसको तलना है। ये देखिए गाइस, हमारी गुने की रेसिपी तैयार है। ये हमारे सीख चुके हैं। ये देखिए गाइस, है ना।
मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ कमेंट दीजिए, प्लीज़ गाइस। और।